Pushpa Pushparaj
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे स्टाइल आइकॉन Allu Arjun की फिल्म Pushpa the rise के अब तक के टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में, Ranveer Singh की फिल्म 83 के भी अब तक के total world wide gross collection के बारे में, साथ ही साथ बात करेंगे Nagarjun सर की फिल्म Bangarraju के प्री रिलीज बिजनेस के बारे में और आपको बताएंगे इन तीनों फिल्मों ने अब तक कितने करोड़ की कमाई कर ली। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें Ranveer Singh और दीपिका पादुकोण की फिल्म 83 के बारे में, जिस फिल्म को Hindi, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा पांच भाषाओं में रिलीज किया था। इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन किया था इकहत्तर करोड़ सत्तासी लाख रुपए का और फिल्म ने दो हफ्तों में संतानवे करोड़ की कमाई कर ली थी। वही दोस्तों सत्रह दिनों के अंदर 83 फिल्म ने इंडिया नेट कलेक्शन 100 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का कर लिया था। लेकिन दोस्तों बात करें कि अभी तक टोटल 83 का कितना कलेक्शन हुआ है, तो दोस्तों 83 फिल्म ने अभी तक ऑल इंडिया नेट कलेक्शन किया है 103 करोड़ रुपए का। वही इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 188 करोड़ का हो चुका है। बताना चाहूंगा दोस्तों 83 फिल्म Box Office पर फ्लॉप हो चुकी है। वही दोस्तों बात करें Nagarjun सर की अपकमिंग फिल्म Bangarraju के बारे में, जिस फिल्म को रिलीज किया जाना है 14 जनवरी को और इस फिल्म में Nagarjun सर के साथ में उनके ही बेटे नागा चैतन्य नजर आएंगे। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म का जो प्री रिलीज बिजनेस है वो काफी सॉलिड हुआ है और फिल्म ने रिलीज होने से पहले ही 36 करोड़ की कमाई कर ली है। जी हाँ दोस्तों, Bangarraju फिल्म के जो थिएट्रिकल राइट्स है वो निजाम एरिया के बिके हैं 11 करोड़ में, वही आंध्रा के बिके हैं 18 करोड़ में और सीडेट के बिके हैं 6 करोड़ 30 लाख रुपए के। इसी के साथ दोस्तों Bangarraju फिल्म ने रिलीज होने से पहले तेलुगु स्टेट में अपने थिएट्रिकल राइट्स 36 करोड़ के बेच दिए हैं। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म 14 जनवरी को रिलीज होने जा रही है तो फिल्म से पूरी उम्मीदें हैं कि ये फिल्म Nagarjun सर के करियर की one of the biggest blockbuster बन सकती है। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें Allu Arjun की फिल्म Pushpa the rise के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Pushpa the rise ने अपने पहले हफ्ते में Hindi नेट कलेक्शन किया था 26 करोड़ उनबे लाख रुपए का, दूसरे हफ्ते में कमाए थे 20 करोड़ 20 लाख रुपए और तीसरे हफ्ते में कमाए थे 25 करोड़ 40 लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों Pushpa का शुरुआती तीन हफ्तों में Hindi नेट कलेक्शन हो चुका था बहत्तर करोड़ उनपचास लाख रुपए। लेकिन बात करें Pushpa the rise के चौथे हफ्ते के Hindi कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Pushpa the rise ने चौथे हफ्ते में शुक्रवार के दिन कमाए थे एक करोड़ पंचानवे लाख रुपए, वही शनिवार के दिन कमाए थे दो करोड़ छप्पन लाख रुपए और रविवार कमाए तीन करोड़ अड़तालीस लाख रुपए। वही दोस्तों फिल्म ने मंडे यानी कि चौथे सोमवार एक करोड़ साठ लाख रुपए कमाए और फिल्म चौथे मंगलवार लगभग एक करोड़ पचास लाख रुपए कमा रही है। इसी के साथ दोस्तों Pushpa the rise का अभी तक का Hindi नेट कलेक्शन हो चुका है तिरासी करोड़ पचास लाख रुपए, वही Hindi का ग्रोस कलेक्शन एक सौ करोड़ रुपए हो चुका है। बताना चाहूँगा दोस्तों Pushpa द राइज का जो सभी भाषाओं का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन है वो तीन सौ बासठ करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का हो चुका है और Pushpa द राइज सभी भाषाओं में ब्लॉकबस्टर हो चुकी है।